नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में आपने ये जो न्यूज़ है सुनी होगी कि Sri Lanka ने कैंसिल कर दिया है Pakistan प्राइम मिनिस्टर Imran Khan का Parliament address. ये बहुत बड़ी बात है। Now first of all यहाँ पे आप देखोगे मैप में ये Pakistan है और ये है यहाँ पर Sri Lanka. दोनों कंट्रीज के रिलेशंस हिस्टोरिकली काफी हद तक फ्रेंडली रहे हैं। हिस्टोरिकली आप अगर देखो तो Pakistan ने कई बार मिलिट्री हार्डवेयर, वेपन्स ये सब प्रोवाइड किए हैं श्रीलंकन गवर्नमेंट को ताकि ये लड़ पाए एल टी टी ई के अगेंस्ट। उसके अलावा आप हाल ही में देखो तो Sri Lanka ने बहुत बड़ा फेवर किया था Pakistan पे जब Sri Lanka ने अपनी क्रिकेट टीम भेजी Pakistan में टूर करने के लिए। Sri Lanka के सक्सेसफुल Pakistan टूर के बाद ही हमने देखा है कि बहुत सारी और टीम्स भी अब राजी हो गई हैं कि ये भी Pakistan विजिट करेगी इन द फ्यूचर। और शायद आप लोग जान के हैरान होंगे, मगर 2015 में तो Pakistan और Sri Lanka ने एक एग्रीमेंट भी साइन किया था न्यूक्लियर कोऑपरेशन को लेकर। यह है of course civil nuclear cooperation के लिए, मगर इस पे ज़रा कुछ काम हुआ नहीं क्योंकि Pakistan का खुद का जो, अ, न्यूक्लियर सेक्टर है फॉर द सिविलियन पर्पस ये अभी भी डेवलप नहीं हुआ। तो सिंस Pakistan एंजॉय करता है फ्रेंडली रिलेशंस विद Sri Lanka, इन्होंने ये डिसाइड किया कि Imran Khan जाएंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट पर टू Sri Lanka. यहाँ पर ये बात करेंगे श्रीलंकन विदेश मंत्री और Sri Lanka के प्रेसिडेंट से। अब इस विजिट में इनिशियली ये अनाउंस किया गया था कि Pakistan के प्रधानमंत्री को सम्मान दिया जाएगा Sri Lanka में। सम्मान क्या होगा? सम्मान ये होगा कि Imran Khan address करेंगे श्रीलंकन Parliament को। देखो, Parliament address किसी भी होस्ट कंट्री का एक बहुत बड़ा सम्मान होता है to a visiting foreign leader. Around the world इसको प्रैक्टिस किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देखोगे ये तब की फोटो है जब बराक ओबामा पावर में थे और जो बाइडन थे वाइस प्रेसिडेंट। तब नरेंद्र मोदी जब यूएस में गए थे तो यूएस ने किया था इनको सम्मानित विद ए Parliament address. फिर जब बराक ओबामा इंडिया आए तब इन्होंने भी इंडियन Parliament को यहाँ पे किया एड्रेस। बेसिकली एक ज्वाइंट सेशन होता है, सारे लोग बैठते हैं और जो विजिटिंग कंट्री का हेड होता है वो यहाँ पे देता है स्पीच। तो प्लान ये था कि Imran Khan भी Sri Lanka के Parliament में जाकर इसी तरीके से एक भाषण देते, मगर ये प्लान हो चुका है यहाँ पर कैंसिल। यहाँ पे आप देखेंगे हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, Sri Lanka cancels Imran Khan address to its parliament. और ये करने के पीछे Sri Lanka के पास बहुत सारे रीजन भी हैं, डिस्कस करेंगे इन सबको। A lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा, इनमें से कौन सा देश आज के समय Sri Lanka का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है? ये हैं यहाँ पे आपकी options, India, China, Maldives, USA. Comment section में चाहता हूं कि आप सब लोग इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। सही उत्तर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और मैं आपको ये बता दूं कि आप अगर जेन्युइनली UPSC 2021-22 में एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना चाहते हैं विद जेन्युइन गाइडेंस तो Unacademy डॉट कॉम पे जाओ या फिर डाउनलोड करो Unacademy ऐप। यहाँ पर क्लिक करो UPSC CSE पर गेट Subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं आइकॉनिक कोर्स। पूरा कोर्स यहाँ पे आपका कवर होगा, geography, history, every subject will be properly covered. और साथ ही साथ आपको मिलेगा एक पर्सनल कोच जो इंश्योर करेगा कि 12 महीने लगातार आप पूरा course with proper dedication follow करें। मगर ये प्राइस पे मत कर देना इस कोर्स के लिए, सीधा यहाँ पे कोड डालो PD10 और 7000 रुपीज से भी ऊपर का आपको डिस्काउंट मिलेगा इस कोर्स में। So use the code PD10 and save money. Now back to the topic, Imran Khan की जो ओवरऑल विजिट है टू Sri Lanka ये अपनी जगह कायम है, मगर Parliament का जो एड्रेस है ये कैंसिल करने का जो ऑफिशियल रीजन बताया है Sri Lanka ने वो है कोविड नाइन्टीन। इन्होंने ये कहा है कि अभी भी पैंडेमिक फैला हुआ है, we do not want to put anyone in danger, तो इसलिए Parliament address cancel. मगर Sri Lanka में ही बहुत से जो इनके मीडिया आउटलेट्स हैं ये यहाँ पर बता रहे हैं कि असली रीजन यहाँ पे है इंडिया का pressure over the Kashmir issue. ये बात मानी जा रही थी कि Pakistan के पीएम जब Sri Lanka में जाएंगे और एड्रेस करेंगे इनके पार्लियामेंट में, तो पार्लियामेंट में ऑब्वियसली इनको मिलता है बहुत बड़ा मंच, मीडिया देख रहा होगा, लोग देख रहे होंगे, तो ये फिर से वापस कश्मीर का इशू रेस करने वाले थे और इंडिया के अगेंस्ट अपना प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर देते। तो इंडिया की जो सेंसिटिविटी है इस इशू को लेकर, इसको ध्यान में रखते हुए Sri Lanka ने पोलाइटली यहाँ पर कह दिया है कि विजिट आप जरूर कर सकते हैं मगर Parliament address आपको नहीं मिलेगा। और ये एक्चुअली पहली बार नहीं है जब Sri Lanka ने ऐसा कुछ किया इंडिया के लिए कश्मीर इशू को लेकर। आपको अगर मैं आज से पाँच साल पहले लेके जाऊं 2016 में, तब इंडिया के कहने पर ऑलमोस्ट सारी जो कंट्रीज है रीजन की, इन्होंने सार्क समिट कैंसिल कर दिया था, बॉयकॉट कर दिया था, जो होना था Pakistan की कैपिटल इस्लामाबाद में। यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है 2016 का, after Sri Lanka joins India three others boycotting SAARC summit. और इससे Pakistan पर इतना प्रेशर बना कि इवेंचुअली इनको पूरा सार्क समिट ही कैंसिल करना पड़ा था 2016 में। और इंडिया ने Sri Lanka को ऐसा करने के लिए क्यों कहा? डायरेक्टली नहीं कहा, ऑब्वियसली इनडायरेक्टली कहा था। इनडायरेक्टली भी इसलिए कहा था क्योंकि उरी हमला हुआ था। I am sure आपको याद होगा कि कश्मीर के उरी सेक्टर में एक टेररिस्ट अटैक हुआ था और उसके रिस्पॉन्स में इंडिया ने फिर सर्जिकल स्ट्राइक भी की थी इन पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। और इस पूरे इवेंट पर एक बॉलीवुड मूवी भी है उरी के नाम से। तो पहले भी आप अगर देखो तो Sri Lanka को पता है कि कश्मीर का इशू इंडिया के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, चाहे और इश्यूज को लेकर ये एक बार को इंडिया की ना सुने। जो वो कोलंबो पोर्ट का इशू है, वहाँ पे जो हमको टर्मिनल चाहिए था वो ना देकर अब कह रहे हैं कि नया टर्मिनल बना लो, वो इशू अपनी जगह है। मगर जो मेन कोर इंटरेस्ट है उसको लेकर Sri Lanka बाकी कंट्रीज समेत, इवन मैं कहूँगा ना सिर्फ Sri Lanka, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, ये काफ़ी हद तक खड़े हो जाते हैं with India when it matters the most. अब यहाँ पे आप मुझसे पूछेंगे, अच्छा हमें ये कैसे पता 100% कि Imran Khan पार्लियामेंट में खड़े होकर, Sri Lanka के पार्लियामेंट में खड़े होकर कश्मीर का इशू ही रेस करते? ये देखिए हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि ये Pakistan की एक ऑफिशियल पॉलिसी है। जब आर्टिकल 370 हटाया गया उसके बाद Pakistan की विदेश नीति ने एक पॉलिसी अपनाई कि जहां भी मंच मिले, कोई भी इंटरनेशनल मंच हो, एक बार कश्मीर का वहां पे आप मेंशन कर दो कि अत्याचार हो रहे हैं, इंडिया से छुड़वाना है वगैरह, वो अपना प्रोपेगेंडा वहाँ पे करते हैं। तो ये एक पॉलिसी के अंडर उनको करना ही था। और एक्चुअली Imran Khan बहुत एक्साइटेड थे इस इशू को लेकर। इन्होंने काफ़ी रिक्वेस्ट करी थी कि Sri Lanka के पार्लियामेंट में इनको मौका मिले एक स्पीच देने का, उससे ये कश्मीर का इशू और फैलाएंगे, मगर यहाँ पे Sri Lanka ने इनकी रिक्वेस्ट कैंसिल कर दी। ना जो मेन इशू है ये तो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा एक और इशू भी है जिसको लेकर Sri Lanka आज के समय ज़्यादा खुश नहीं है Pakistan से। इस टॉपिक पर अलग से बाय the way मैंने एक वीडियो बना रखी है कि किस तरीके से यूएसए और संयुक्त राष्ट्र यूएन दोनों ने Sri Lanka को यह कहा है कि ज़बरदस्ती लोगों की क्रिमेशन मत करो। Sri Lanka में आज के समय क्या रूल है कि अगर एक आदमी है वो कोविड से मर गया तो सीधा उसको करते हैं क्रिमेट, उसको दफनाया नहीं जाता। अब प्रॉब्लम यह है कि Sri Lanka की जो आबादी है वहाँ पे इस्लाम फेथ के भी लोग हैं, क्रिश्चियनिटी को फॉलो करने वाले भी लोग हैं। ये दोनों ग्रुप्स इस बात से खुश नहीं है कि मृतकों को जलाया जाए रिगार्डलेस ऑफ द रिलीजन। तो इस बात को लेकर बहुत कंट्रीज ने प्रोटेस्ट किया। इवन Pakistan में कई ग्रुप्स थे जिन्होंने Sri Lanka की आलोचना करी। इंटरनेशनली तो बहुत आलोचना हो रही है Sri Lanka की। यूएन ने कहा है कि प्लीज ये करना आप रोकिए। यूएन ने बहुत बार Sri Lanka को ये कहा है कि forced cremation of Covid victims must stop, मगर आज भी Sri Lanka यहाँ पे रुका नहीं है। इन्होंने अपनी पॉलिसी में एक परसेंट का भी चेंज यहाँ पर किया नहीं है और Sri Lanka की माइनॉरिटीज़ काफ़ी, मैं कहूँगा, गुस्सा फील कर रही है, एंग्री फील कर रही है इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर। और आने वाले समय में क्या होगा कि यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल की एक मीटिंग होगी Sri Lanka के इशू को लेकर, इस पर्टिकुलर इशू को लेकर। अब यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में Pakistan भी एक मेंबर है, वहां पर Pakistan भी वोटिंग करेगा। तो Pakistan ने अभी तक Sri Lanka को कोई आश्वासन दिया नहीं है कि हम लोग आपकी आलोचना नहीं करेंगे यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में। तो सिंस Sri Lanka को ये आश्वासन भी नहीं मिला तो Sri Lanka के पास कोई रीजन है नहीं यहाँ पर Pakistan के पीएम को इतना बड़ा सम्मान देने का और इंडिया से अपने रिलेशंस खराब करने का। सो, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे, इनमें से कौन सा देश सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है Sri Lanka का? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पर इंडिया नहीं है, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी चाइना। यहाँ पे आप देखेंगे 2017 में ही चाइना ने रिप्लेस कर दिया था इंडिया को as Sri Lanka's largest trading partner. ये भी एक इशू है मेरे हिसाब से जिस पर हमको फोकस करना चाहिए। इंडिया को होना चाहिए largest trading partner of Sri Lanka. So ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.